जैसे जैसे आसमान में पारा चढ़ रहा है, वैसे वैसे आरक्षण पर चुनावी मैदान में पारा चढ़ रहा है। चुनाव तीसरे चरण की ओर बढ़ रहा है और अब लग रहा है कि सारा आर पार का युद्ध आरक्षण पर ही हो जाएगा। दो तरह की पोजीशनिंग, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, ये भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मैदान में है और इनका आरोप है कि कांग्रेस धर्म के आधार पर आरक्षण देना चाहती है, देश को विभाजित करना चाहती है, दलित और पिछड़ों के अधिकारों में सेंधमारी करना चाहती है। और दूसरी ओर कांग्रेस है और उसके सहयोगी दल है जिसमें राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, प्रियंका गांधी, ये त्रिमूर्ति लगातार कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी 400 सीटें इसलिए मांग रही है देश से, 400 पार का नारा इसलिए दिया गया है कि 400 से ज्यादा सीटें आ जाएंगी तो ये संविधान को खत्म कर देंगे, संविधान को ले जाके गंगा जी में प्रवाहित कर देंगे। आपने देखा होगा राहुल गांधी संविधान की एक छोटी सी बुकलेट भी आजकल हाथ में रखते हैं और उसको इसे दिखाते हैं, कहते हैं हम इसको खत्म नहीं होने देंगे। भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हम धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होने देंगे, चाहे इसके लिए कोई भी कीमत चुकानी पड़े, कितना भी संघर्ष करना पड़े। और कांग्रेस कह रही है हम संविधान को खत्म नहीं होने देंगे, चाहे इसके लिए कितना भी संघर्ष करना पड़े। अब मसला ये कि क्या सच में ऐसा हो रहा है? संघर्ष तो तब हो जब होने हो रहा हो, उसको रोकने का संघर्ष हो ना। क्या सच में ऐसा हो रहा है या जो कुछ कहा जा रहा है उसमें सियासत ज्यादा है, हकीकत कम? बड़ा बड़ा नैरेटिव सेट हो रहा है पूरे देश भर में और दो पालों में चुनाव बटा दिख रहा है। एक पाला वो जो कह रहा है कि पिछड़े और दलितों के हिस्से का आरक्षण काट कर कांग्रेस, जिसने कभी सच्चर कमेटी के जरिए कोशिश की, कभी रंगनाथ मिश्रा आयोग के जरिए कोशिश की पिछड़े और दलितों से आरक्षण काटकर मुसलमानों को देने की, धर्म के आधार पर आरक्षण। और दूसरी ओर कांग्रेस और उसके सहयोगी दल हैं, राहुल गांधी से लेकर akhilesh yadav तक, जो कह रहे कि अब की अगर 400 पार हो गई तो फिर ना संविधान बचेगा ना चुनाव बचेगा, सब लुट जाएगा, सब लुट जाएगा।